Very very good evening to all of you. तो आज की क्लास में index number यूनिट को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और आपके एग्जाम्स में index number से आपके क्वेश्चंस एक हंड्रेड परसेंट आएंगे ही आएंगे। तो आइए सबसे पहले आपके माइंड में क्वेश्चन ये आया कि सर ये index number क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है और ये क्यों है, हम इसको index number को क्यों पढ़ रहे हैं। पहले दोनों ही क्वेश्चंस के आप आंसर ले लीजिए, फिर इस दोनों क्वेश्चंस के आंसर लेने के बाद फिर index number किस तरीके से सॉल्व होता है ये बाद में डिस्कस करेंगे। हाँ जी बच्चे, तो आइए बात करते हैं हम यहाँ पर index number की मीनिंग की। तो देखिए कोई भी डेटा है वो टाइम टू टाइम फ्लक्चुएट होता रहता है, कोई भी डेटा हमेशा के लिए कांस्टेंट नहीं रहता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं पेट्रोल की प्राइस की ही बात करता हूं तो पेट्रोल की प्राइस आज इस टाइम पर कुछ और है, आने वाले चार पांच साल के बाद ये प्राइस कुछ और हो जाएगी। तो कोई भी डेटा आप ले लीजिए, चाहे वो आप किसी कमोडिटी की प्राइस ले लें या फिर आप शेयर मार्केट आप ले लें, सेंसेक्स ले लें, निफ्टी आप ले लीजिए, आप किसी भी तरीके का डेटा के ऊपर अगर आप काम कर रहे हैं तो डेटा टाइम टू टाइम उसमें चेंजेस आता रहता है। तो उस चेंजेस को आप ऑब्जर्व करेंगे, उस यही आपका index number होता है। तो उस चेंजेस को आप ऑब्जर्व किस तरीके से करेंगे ये आपको index number में सीखने को मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं एक एग्जाम्पल समझाने की कोशिश कर रहा हूं, पहले आप समझिएगा index number के मैं मीनिंग की बात कर रहा हूं। देखिए बच्चे, पेट्रोल की प्राइस की बात करते हैं कि मान लीजिए कि जो पेट्रोल है, पेट्रोल दो हज़ार पंद्रह में, 2015 में आपका अस्सी रुपए हुआ करता था पर लीटर, और यही पेट्रोल आज जो है दो हज़ार बीस की मैं बात कर लेता हूं या दो हज़ार तेईस की बात कर लेता हूं, दो हज़ार तेईस की बात कर लेता हूं पेट्रोल की, तो आज यही पेट्रोल की प्राइस जो है सौ रुपए है। तो देखिए क्या होता है कि टाइम के अकॉर्डिंग आपका डेटा चेंज हुआ और आपका जो डेटा चेंज हुआ है ये डेटा आपके पास में अस्सी से हंड्रेड हुआ, तो इसमें कितने परसेंट का आपको चेंज हुआ, आप परसेंटेज चेंज आप ऑब्जर्व करें तो बच्चे हर चीज अपने आप में कितनी होती है, हंड्रेड परसेंट होती है स्टार्टिंग में। तो सबसे पहले आपका बीस रुपए का चेंज आ रहा है, बट ये कितने परसेंट का चेंज आ रहा है, इसको परसेंटेज में अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो आप प्रीवियस प्राइस से आप कंपेयर कर रहे हैं, तो ये इसको हम बोलते हैं बेस ईयर प्राइस, इसको हम बोलेंगे बेस ईयर प्राइस, और ये आपके पास में है current year price, current year price.
तो बच्चे यहाँ पर बेस ईयर प्राइस को बेसिकली, क्योंकि प्राइस है तो पी से रिप्रेजेंट करेंगे, और बेस ईयर को जिससे कंपेयर करते हैं वो बेस ईयर होता है, उसको हम जीरो बोल देते हैं। और जो करंट ईयर है प्राइस है तो पी से रिप्रेजेंट करेंगे, बट करंट है तो उसको पी वन बोल देंगे। तो इस तरीके से हम डिनोट करते हैं। अब देखिएगा, मुझे ये जानना है कि मेरे प्राइस कितने टाइम्स में, कितने टाइम से कितने परसेंट हो गया। तो कितने टाइम से, वो तो बहुत ईजी है कि आप क्या करने वाले हैं, आप इसको कुछ इस तरीके से करने वाले हैं कि आपका जो है हंड्रेड आपका हो गया विद रिस्पेक्ट टू एटी। क्लियर है बच्चे? तो ये हो गया, ये आपका हो जाएगा कितने टाइम्स हो गया। बट आप परसेंटेज में अगर आप समझते हैं तो मल्टीप्लाई बाय क्या करेंगे आप, हंड्रेड। जैसे कि आपके पास में पांच रुपए आपका बीस रुपए हो गया तो फोर टाइम्स हो गया ना। कैसे पता लगा फोर टाइम्स हो गया? ये आप इसके बारे में जान रहे हैं तो ये नोमिनेटर में रहेगा, इससे कंपेयर कर रहे हैं तो ये आपका डिनोमिनेटर में रहेगा। इसी तरीके से आपका प्राइस अब कितना हो गया, तो ये टाइम्स में, बट जब आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वही चीज परसेंटेज में एक्सप्रेस हो जाती है आपकी। क्लियर है बच्चे? तो अगर आप इस चीज को देखते हैं तो ये आपका कितना आ रहा है, आपका ये आ रहा है वन ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका। तो अब आपका प्राइस जो चीज पहले सौ परसेंट हुआ करती थी वो चीज अब आपकी एक सौ पच्चीस परसेंट हो गई है। तो जो ये वन ट्वेंटी फाइव है ये बेसिकली क्या बता रहा है कि डेटा में जो चेंज है अब वो पहले कंपेटिवली कितने परसेंट हो गया है। तो पहले से अगर आप कंपेयर करते हैं किसी चीज को, वो पहले वाले का कितना परसेंट हो गया है, जो आप ये, आप ये स्टेटमेंट दे रहे हैं, इस स्टेटमेंट को हम index number कहते हैं। लेकिन ये तो एक इंडिविजुअल डेटा है, एक सिंगल पेट्रोल की प्राइस की बात कर रहा हूं, तो index number एक सिंगल कमोडिटी या सिंगल आर्टिकल पर एप्लीकेबल नहीं है। index number पूरे ग्रुप के चेंजेस को ऑब्जर्व करता है। फॉर एग्जाम्पल इन्फ्लेशन रेट, महंगाई दर, क्योंकि इन्फ्लेशन रेट अगर ये हमारे इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका इन्फ्लेशन रेट क्या है, मतलब महंगाई दर क्या हो गई है, ये कैसे पता लगेगा? ये आपको index number के थ्रू पता लगेगा कि इन्फ्लेशन रेट हमारा जो है वो फाइव परसेंट है। अब इन्फ्लेशन रेट अगर हमारा फाइव परसेंट है और जीडीपी ग्रोथ हमारा फोर परसेंट है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो फाइव परसेंट इन्फ्लेशन रेट का मतलब है कि जो सामान पहले जितने में आता था अब उससे पांच परसेंट ज्यादा में वो उतना ही सामान आपका आ पाएगा। मतलब कि पहले अगर आपके पास में, अगर पहले आपके पास में सौ रुपए की कोई चीज आती थी, अब वही चीज आपके पास में एक सौ पांच रुपए की होगी। ये इन्फ्लेशन रेट है। और जीडीपी ग्रोथ आपका चार परसेंट है, तो लोगों की आमदनी में चार परसेंट की ग्रोथ आई है, पर कैपिटल इनकम चार परसेंट ग्रोथ कर गई है। तो यहां तो आपकी जीडीपी का कोई पॉजिटिव इंपैक्ट इकोनॉमी में देखने को मिलेगा नहीं, और एक परसेंट आपका जो है इन्फ्लेशन ही ज्यादा है, तो पहले से लोग जो है पॉवर्टी की तरफ जाएंगे, तो जीडीपी का चार परसेंट का कोई इंपैक्ट रह नहीं जाता है। इस बात को समझिए आप। एग्जाम्पल के लिए एक एग्जाम्पल लेता हूं मैं आपसे। मान लीजिए आज आपको अपना परिवार चलाने के लिए आप आज, आज आपका परिवार बीस हजार रुपए में चल जाता है, ठीक है, और आपका इन्फ्लेशन रेट हो गया एक साल में टेन परसेंट।
तो अब आपका परिवार जो है उसको उतना ही, उतने ही आप जो है गुड्स एंड सर्विसेज आप कंज्यूम यूज कर पाएंगे, लेकिन अब उसके लिए आपको 10% ज्यादा, इन्फ्लेशन 10% हो गया तो 22,000 रुपीज पे करना पड़ेगा। लेकिन एक साल में जीडीपी भी ग्रोथ होती है, तो जीडीपी में 5% का ग्रोथ आया, तो 20,000 का 5% हुआ आपका 1,000। तो अब आपकी आमदनी पहले 20,000 रुपए हुआ करती थी, अब आपकी आमदनी 21,000 रुपए हो गई है, लेकिन अब उतनी चीज को लाने के लिए आपको 22,000 की नीड है, तो कहीं ना कहीं पहले से भी आप बैकवर्ड हो जाएंगे। तो ये इन्फ्लेशन रेट से हमें पता लगता है कि हमारी इकोनॉमी किस डायरेक्शन में जा रही है। तो इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये index number बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। index number की हेल्प से ही स्टॉक एक्सचेंज के हम जो है चेंजेस को ऑब्जर्व कर पाते हैं। index number की हेल्प से ही हम इन्फ्लेशन रेट को हम ऑब्जर्व कर पाते हैं। तो ये index number बेसिकली क्या करता है, वो चेंजेस बताता है कि पहले से और जो अब की सिचुएशन है टाइम के अकॉर्डिंग वो अब कितने टाइम से कितने परसेंट हो गई है। इस चीज को हम index number बोलते हैं। लेकिन ये तो बहुत ईजी है कैलकुलेट करना, जैसा अभी हमने कैलकुलेट करा। लेकिन बच्चे, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपसे कहा था कि index number जो है, index number आपके पास में, यहां पर अगर मैं बात करूं तो index number आपके पास में सिर्फ इंडिविजुअल और सिंगल डाटा पे काम नहीं करता है। index number आपका जो है पूरा कंप्लीट आपका कोई एक ग्रुप स्टडी होता है। अगर इन्फ्लेशन की बात कर रहा हूं तो इन्फ्लेशन में कोई पर्टिकुलर एक सिंगल कमोडिटी नहीं आती है, तो पूरे ग्रुप की स्टडी आप कैसे करोगे, इसी चीज के लिए आप index number सीख रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको index number का बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अब इसका मीनिंग भी पढ़ लीजिए क्या है। ये most widely used statistical devices and there are the hardly any field where they are not use. मुश्किल से कोई ऐसा फील्ड है जिसके अंदर index number यूज नहीं होता है, बाकी हर जगह पर ये वाइडली यूज होता है index number का। Like newspaper headline, the fact that price are going up down, that is the industrial production is rising falling, that imports exports, ये सारे के सारी चीजें क्या हैं, क्राइम आर राइजिंग, सब कुछ ये index number है। क्लियर है बच्चे? तो ये आपके पास में एक तरीके से बैरोमीटर ऑफ इकोनॉमी का काम करता है। इकोनॉमी एक्टिविटी किस डायरेक्शन में जा रही है उसके लिए एक मीटर का काम करता है, ये उसको नापता है इकोनॉमी एक्टिविटी को। तो ये आपके पास में index number है। He should look to important indices like the index number of industrial production, agriculture production, business activity, stock market index, Sensex, Nifty etcetera. Agriculture sector का कितना रोल है हमारा, हमारा इंडस्ट्री सेक्टर का जीडीपी में कितना रोल है, सर्विस सेक्टर का जीडीपी में कितना रोल है, ये पूरी तरीके से हमारे पास में एक इकोनॉमी का जो है एक मीटर है जिससे कि हम अपनी इकोनॉमी को मेजर करते हैं। तो ये हमारा index number है। अब क्वेश्चन है कि सर index number तो समझ में आ गया कि basically time to time data change होता है, वो डेटा कोई भी हो सकता है।
तो उस वो डेटा पहले से कितने टाइम्स हो गया है, ये index number होता है। और ये एक बेसिकली ग्रुप की स्टडी करता है, ना कि किसी सिंगल इंडिविजुअल डेटा का स्टडी करता है। तो ये तो समझ में हमें index number आ गया है। कुछ एग्जाम्पल हो गया कि हमारे पास में जो है inflation rate, recession rate, Sensex, Nifty, crime rate, ये सब चीजें कहां से पता लगती हैं? Agriculture, output, firm, industry, production, service sector का क्या रोल है जीडीपी के अंदर, ये सारे जो परसेंटेज आप कैलकुलेट करते हैं index number के थ्रू होता है। ये कुछ एग्जांपल्स भी हमने समझ लिया है। अब यह आ जाता है कि index number कैलकुलेट कैसे करते हैं। तो बच्चे index number को कैलकुलेट आप करें, index number के क्वेश्चंस पर आप आए, index number के आप मेथड को समझें और index number के क्वेश्चंस पर आप आए। उससे पहले बच्चे जरूरी क्या है आपके लिए कि आप जो हैं index number को समझ करने से पहले एक लॉग टेबल को समझ लीजिएगा, क्योंकि कई बार लॉग टेबल का इस पर यूज हो जाता है। अब सवाल यह है कि सर लॉग टेबल क्या है, तो आइए पहले लॉग टेबल को समझते हैं हम। देखिए लॉग टेबल क्या होता है, मैं इसको पहले आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिएगा फॉर एग्जाम्पल कई बार ऐसी नीड होती है आपके पास में कि आपके लिए ये सॉल्व करना आसान है, two raise to power three, आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ये आपका आंसर आ गया एट, ठीक है। आपके लिए प्रॉब्लम कहां पर है? आपके लिए प्रॉब्लम यह है कि अगर टू रेज टू पावर अगर आपको वन बाय फाइव सॉल्व करना है तो ये आपका रिजल्ट कैसे निकालोगे? Two raise to power one by five क्या होगा? तो फॉर एग्जाम्पल लेते हैं हम यहां पर कि अगर आपको two raise to power two raise to power one by five अगर ऐसे इसको सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व करेंगे आप? तो मान लीजिए ये वैल्यू किसके इक्वल है, ये वैल्यू आपके एक्स के इक्वल है। क्लियर है बच्चे? अब एक्स आप क्या करेंगे, बोथ साइड आप लॉग लेंगे। लॉग क्या करता है, पावर को नीचे उतार देता है। लॉग का काम क्या है, जो कि पावर आपका ऊपर है उसको वो नीचे उतार देता है। तो आप यहां पर अगर आप बोथ साइड टेकिंग लॉग लेंगे, क्योंकि आप अपनी तरफ से आप लॉग बोथ साइड क्यों ले रहे हैं, क्योंकि आप अपनी तरफ से कोई काम कर रहे हैं एक साइड में तो उसके इंपैक्ट को न्यूट्रल करने के लिए आपको दूसरी साइड में भी वो सेम इफेक्ट डालना पड़ेगा। तो इसलिए आप क्या कर रहे हैं यहाँ पर बोथ साइड आप टू रेस टू पावर आपके पास में वन बाय फाइव है, तो यहां पर आपके पास में लॉग लेंगे और यहां पर भी आप अपना लॉग लेंगे, इंपैक्ट न्यूट्रल हो जाएगा। अब सॉल्व करेंगे तो ये क्या कर देगा, ये लॉग एक्स आपका क्या कर देगा, लॉग एक्स बेसिकली आपके पास में ये जो लॉग है इस पावर को नीचे ले आएगा, तो वन बाय फाइव और लॉग टू। अब सवाल है कि लॉग टू है, लॉग टू क्या है? तो बच्चे लॉग टू एक टेबल होगी, एक टेबल आपको मिलेगा एग्जाम्स में, उस टेबल में आप अपने क्या कर सकते हैं, उसमें हर लॉग की log one, log two, log three उसकी वैल्यूज आपको गिवन होगी। तो यहां पर जैसे कि लॉग टू पॉइंट जीरो जीरो, जैसे लॉग आपके पास में टू हो गया, तो इसको आप टू पॉइंट जीरो कर सकते हैं, टेन टू समथिंग कुछ ऐसे रहेगा आपका। तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपने लॉग टेबल में इसकी वैल्यूज को आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप लॉग टेबल में आपको मिलेगा, वहाँ से इसकी वैल्यू रिप्लेस कर देंगे, वन बाय फाइव से सॉल्व कर देंगे, देन आपके पास में x equals to, but log यहाँ पर भी है, अब ये लॉग हो जाएगा वन बाय लॉग। ये वन बाय लॉग क्या होता है, तो आपके पास में लॉग टू की वैल्यू तो टेबल से देख के लिख दोगे, बट वन बाय लॉग क्या होता है, इसको हम बोलते हैं antilog. जब लॉग डिनोमिनेटर में चला जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, antilog. अभी सिर्फ सुनते जाइए बस, समझना कुछ नहीं है, सुनना है। इसे हम कहते हैं antilog. तो antilog लॉग टू। अब आपके लिए क्या होगा बच्चे, लॉग टू की वैल्यू तो आपको कहां से मिल जाएगी, टेबल से, और antilog की वैल्यू भी आपको कहां से मिलेगी, antilog टेबल से। तो दो टेबल होती है, लॉग टेबल और antilog टेबल, ये दोनों टेबल आपको अवेलेबल होगा। तो लॉग टू की वैल्यू आपने रखनी है। क्लियर है बच्चे, ये वन बाय फाइव था, सॉरी। तो लॉग टू की वैल्यू रखनी है, वन बाय फाइव से सॉल्व करना है, उसके बाद antilog की वैल्यू टेबल से देख करके आपको उसको सॉल्व करके आंसर ले देना है। तो यहां पर ये जो पावर का आपके सामने इशू था, ये पावर के जो है इशू आपका सॉल्व हो गया। तो ये इंपॉर्टेंस होती है लॉग की। तो आपके क्वेश्चंस में लॉग आएंगे, इसलिए आपको पहले लॉग टेबल को समझना होगा। तो आइए पहले हम लॉग टेबल को समझते हैं। लॉग टेबल बच्चे क्या रहता है आपका, कोई डाउट है तो बच्चे कमेंट में आप जो, जो है करते रहिएगा, मैं ये भी इस पर भी ध्यान रख रहा हूं। अब फॉर एग्जांपल लॉग टेबल देखते कैसे हैं, सवाल ये है। तो फॉर एग्जांपल लॉग वन टू, ये आपको वैल्यू निकालनी है, इस वैल्यू को आप कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले आप ये देखेंगे कि आपके पास वन टू, पहले दो डिजिट जो है ना ये आप ले लीजिए, उसके बाद आपका थ्री है और उसके बाद आपका ये फोर है, ये इसको ऐसे लिखें, ठीक है। इसको बेसिकली हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं मेन कॉलम, मेन कॉलम, और इसे हम क्या बोलते हैं, डिफरेंस, और इसको हम क्या बोलते हैं, मीन डिफरेंस। तो मैंने पूरे नंबर को कितने पार्ट्स में डिवाइड कर दिए, मैक्सिमम चार डिजिट का ही आप लॉग वैल्यू निकाल सकते हो। क्लियर है? मैक्सिमम चार डिजिट होना चाहिए और मिनिमम तीन डिजिट होना चाहिए। तो तीन डिजिट का आप लॉग वैल्यू निकाल सकते हो और चार डिजिट का भी लॉग वैल्यू आप निकाल सकते हो। तो पहले मैं चार डिजिट का सिखा देता हूं, फिर मैं आपको तीन डिजिट का भी सिखा दूंगा, ठीक है। तो पहले आप चार डिजिट में देख लीजिए कैसे होगा। ये मेन कॉलम है ट्वेल्व, तो कैसे देखेंगे, लॉग टेबल आपके सामने ये रहा। क्लियर है बच्चे? तो लॉग टेबल में आप किस तरीके से देखेंगे, आपके पास में ट्वेल्व है तो ट्वेल्व ये है ना, तो मेन कॉलम आपका यहां पे देखा जाता है, ये आपका होता है मेन कॉलम जो आप देख रहे हैं, ठीक है बच्चे। दिख रहा है आपको, आपके फोन में दिख रहा होगा ये। अगर विजिबिलिटी में प्रॉब्लम है तो मुझे बता दीजिए, मैं दिखा देता हूं आपको। थोड़ा सा इसको बड़ा करता हूं, अभी फिलहाल मैं इसकी वैल्यू निकाल रहा हूं ना।
हम्म, पहले देखिएगा क्या है ये, यहाँ पे क्या करना है। अब पहले आप इसको समझ लीजिए एक बार, बाद में इसको सेट करेंगे। दिख रहा है सही से आपको वैल्यू? हाँ, अब वैल्यू आपको सही से दिख रहा है। तो मैं बात कर रहा हूँ लॉग आपका पहले ट्वेल्व, तो ट्वेल्व आपको, आपको पहले दो डिजिट कहाँ देखने हैं, मेन कॉलम में। तो ये आपका मेन कॉलम आपका सेलेक्ट हो गया। यहाँ पर क्या हुआ आपका मेन कॉलम, मेन कॉलम आपका ट्वेल्व आ गया, ठीक है। अब आपके पास में क्या है, लॉग किसकी वैल्यू निकाल रहे हो आप, देखिए जरा। आप लॉग ट्वेल्व पर आप थ्री देख रहे हैं, तो आपका डिफरेंस क्या है, थ्री। तो आप इसी में जाएँ और यहाँ पे आपका अंदर एंट्री करेंगे थ्री पे, या थ्री ऊपर देखेंगे यहाँ पर मेन कॉलम को यहाँ और डिफरेंस को इसमें देखेंगे। तो इसी में आप जाएँगे और इसमें आप कहाँ जाएँगे, आप थ्री पे जाएँगे। ये आपका थ्री है, क्लियर है। तो आपके पास में क्या आया, ये पॉइंट जीरो एट नाइन नाइन, ये पॉइंट में वैल्यूज होती हैं, सारी वैल्यूज किसमें होती है, पॉइंट में। क्लियर है बच्चे? तो पॉइंट जीरो एट नाइन नाइन, तो लिख लेता हूं मैं इसको। ट्वेल्व पे थ्री क्या निकाला मैंने, पॉइंट जीरो एट नाइन नाइन। अब ये आपके पास में मीन डिफरेंस चार, तो मीन डिफरेंस को आप कहां देखोगे, ये आपके पास में नाइन के बाद जो दोबारा स्टार्ट हो रहा है ना आपका वन टू थ्री फोर फाइव, ये यहां, इसको हम क्या बोलते हैं, मीन डिफरेंस। इसको, इसको हम क्या बोलते हैं, मीन डिफरेंस। तो मीन डिफरेंस में क्या है आपका फोर है ना, तो आपको इसी में जाना है, इसी में जाना है और आपको फोर पे रहना है। तो क्या आ रहा है आपका फोर्टीन। तो बस आपको यहां पर क्या करना है, इसमें जो मीन डिफरेंस है उसको आपको ऐड कर देना है। तो कुछ इस तरीके से नौ चार तेरह और आपका एक दस और ग्यारह और एक और ये नौ और ये जीरो। क्लियर है बच्चे, बात समझे? तो आपके पास में वैल्यू कितनी आई आपके पास में जीरो नाइन वन थ्री। अब आप ये देखिएगा ये कितने डिजिट्स हैं टोटल, कितने नंबर ऑफ डिजिट्स पे आप काम कर रहे हैं ये बताएं मुझे। ये कितने नंबर ऑफ डिजिट्स हैं, कितने डिजिट है ये? ये चार डिजिट है। इसमें से आप बस एक माइनस कर दीजिए, कितना हुआ आपका तीन, तो क्या हो जाएगा आपका थ्री पॉइंट दिस। ये आपके पास में लॉग वन टू थ्री फोर की वैल्यू आई है। ये बात आपको समझ में आई, कैसे निकालेंगे, कोई डाउट? तो बस ट्वेल्व को आपने देख लिया, उसमें आप तीन पे गए और आपने वैल्यू लिख दी, और जो चौथे का है उस वैल्यू को आपने ऐड कर देना है। क्लियर है? अब एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर कि आपको वन टू थ्री फोर की आपको वैल्यू निकालनी है, तो ये कैसे निकालेंगे आप? सिंपल वैसे ही रहने वाला है आपके लिए कि आप जो है वन टू थ्री पहले ट्वेल्व पे जाएंगे, फिर थ्री पे जाएंगे, तो ट्वेल्व थ्री पे वैल्यू क्या मिलेगी आपको, ट्वेल्व थ्री पे आपको यही वैल्यू आपको मिलेगी ना, जीरो, सेम है ना ये आपके पास पॉइंट आ गया। अब सोच रहे हैं सर पॉइंट का हम क्या करें, सर पॉइंट आ गया, पॉइंट को आप अवॉइड कर दो और क्या करोगे, बिल्कुल बुरी तरीके से आप अवॉइड करो पॉइंट को, आप मानो ही मत के पॉइंट है, आप वन टू थ्री फोर लेके चलो। चलिए मैं इसको एज कंसिडर कर रहा हूं, क्या ये वन टू थ्री फोर, ठीक है। चलिए इसकी लॉग वैल्यू निकालते हैं। अब इसकी लॉग वैल्यू निकालेंगे तो वन टू थ्री फोर आप कैसे निकालेंगे, वही ट्वेल्व पे थ्री पे फोर पे जाएंगे तो आपके पास में क्या वैल्यू आ जाएगी, जीरो नाइन वन थ्री, ठीक है बच्चे, क्लियर है। अब देखिएगा ये पॉइंट, ये कितने डिजिट्स हैं, पॉइंट से पहले कितने डिजिट्स हैं, तो पॉइंट से पहले आप यहां पर देखते हैं तो पॉइंट से पहले आपको यहां पर नजर आता है कि आपके पास में इस पॉइंट से पहले आपका ये कितने डिजिट्स है, तीन डिजिट है, तो माइनस एक कर दोगे दो, तो यहां पर आपके पास में क्या आ गया, ये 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 वैल्यू आ गई, बस क्लियर है। तो पॉइंट को आप अवॉइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल और एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे आपके पास में ये है तो पॉइंट को अवॉइड करो, आप वन टू थ्री फोर कंसिडर करो, तो इसकी वैल्यू आपने क्या निकाल दी, ट्वेल्व पे थ्री एंड फोर आपने ऐड करा था, तो आपके पास में zero point zero nine one three ये वैल्यू हमने ऑलरेडी निकाल ली है। अब यहां पर देखिए पॉइंट, अब पॉइंट डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो आपके पास कितने पॉइंट से पहले कितने आपके डिजिट्स हैं, तो पॉइंट से पहले आपके दो डिजिट्स हैं, तो इसमें से एक माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा आपका वन। क्लियर है बच्चे? तो यहां पर आपके पास में पॉइंट से पहले क्या लिखोगे आप, यहां पर वन लिखोगे, ठीक है जी, क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? इसी तरीके से आपके पास में इसको भी आप वन टू थ्री फोर लिखें और जीरो नाइन वन थ्री इसकी वैल्यू है पॉइंट, और पॉइंट से पहले क्या आएगा, ये एक है ना, इसमें से एक माइनस करेंगे तो आपके पास में क्या आ जाएगा जीरो, तो ये value zero point zero nine one three आ जाएगा। सिमिलर यहां पर आपके पास में इसको वन टू थ्री फोर ही कंसिडर करें, वैल्यू निकालोगे जीरो नाइन वन थ्री पॉइंट। अब यहां पे जीरो है, जीरो में से एक माइनस करेंगे तो माइनस का एक हो जाएगा, दिस वन। बात समझिए बच्चे, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको चार डिजिट में और आपको डेसिमल में आपको पॉइंट निकालना आ गया है। क्लियर है? तो पहले एक नॉर्मल नंबर में, उसके बाद मैंने आपको डेसिमल में सिखा दिया। अब सवाल है तीन डिजिट में अगर आपको लॉग निकालना हो तो आप किस तरीके से आप निकालेंगे तीन डिजिट में लॉग। एग्जाम्पल कुछ ले लेते हैं इसमें और भी हम, कि आपको वैल्यू निकालनी है लॉग वन फोर फाइव की, लॉग वन फोर फाइव की वैल्यू निकालनी है, ये वैल्यू निकालनी है तो बहुत आसान है। मतलब कि आपको किस पे जाना है, आपको फोर्टीन पे जाना है और फाइव पे जाना है। तो आपके पास में आपको फोर्टीन पे जाना है, आपने किस पे जाना है, फोर्टीन पे जाना है और फाइव पे जाना है, दिस वन। क्लियर है बच्चे? तो क्या हो गया वन सिक्स वन फोर, तो क्या वैल्यू आई one six one six one four. Clear है? इसमें आपके पास में एक है ही नहीं एक्स्ट्रा, तो उसका कुछ करना ही नहीं है हमें। अब कितने डिजिट है, तीन डिजिट है, तो इसमें से एक माइनस कर देंगे तो कितने क्या हो जाएगा, दो। तो ये आपका इसकी लॉग वैल्यू है। क्लियर है बच्चे, बात समझ गए? कोई डाउट? चलिए अगर मैं आपसे बोलता हूं यहां पर कि आपको यहां पर वैल्यू निकालनी है लॉग तीन डिजिट का आ गया। अगर दो डिजिट में हो, लाइक लॉग ट्वेल्व है, तो लॉग ट्वेल्व की वैल्यू कैसे निकालोगे आप? तो आपके, मैंने बताया था लॉग निकालने के लिए कम से कम चार डिजिट होना चाहिए। लॉग की वैल्यू निकालने के लिए कम से कम चार डिजिट हो, या फिर लॉग की वैल्यू निकालने के लिए हमारे पास में तीन डिजिट हो। तो चार डिजिट भी सीख लिया, डेसिमल भी सीख लिया, तीन डिजिट भी सीख लिया। अगर दो डिजिट में हो तो क्या करेंगे? तो बहुत आसान है, इसको तीन डिजिट में बनाने के लिए आप पॉइंट करके जीरो कर सकते हो। क्लियर है बच्चे? क्या करेंगे इसको? इसको आप ऐसे लिख देंगे लॉग, इसको कुछ ऐसे आप लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं आप लॉग पॉइंट लगा के जीरो। अब तीन डिजिट में हो गया, तो पॉइंट को आप अवॉइड करो ना, पॉइंट को आप अवॉइड करो। आपके क्या है, ट्वेल्व पे जीरो, क्लियर है, ट्वेल्व पे जीरो, तो ट्वेल्व पे आप जाइए जीरो, क्या है zero seven nine two, zero seven nine two point, कितने डिजिट है, दो डिजिट, तो एक डिजिट आ गया। तो बात समझे, दो डिजिट का क्या करेंगे आप, अगर आपको एक डिजिट आप में आपको निकालना है, फॉर एग्जाम्पल आपको निकालना है लॉग फाइव की वैल्यू, सीख लीजिए इस चीज को, आज इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एक बार सीख लेंगे फिर हर बार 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 बीच बीच में आता रहेगा, तो बार बार सीखने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। क्लियर है? हाँ जी, देखें जरा, लॉग फाइव की वैल्यू अगर आप निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे? ये तो भैया तीन डिजिट तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है, तो आप इसको पॉइंट करके दो जीरो लगा दो। तो आप किस पे देखोगे? आप पचास पे जीरो देखोगे, ठीक है जी। तो पचास पे आप जीरो देख सकते हैं यहाँ पर, तो पचास पे जीरो अगर आप देखते हैं, इसको थोड़ा सा और छोटा करता हूं मैं अब, ये मैं दोबारा से अरेंज करके आपको अवेलेबल करवा दूंगा। पचास पे जीरो तो क्या आपके पास में आया six nine nine zero, six nine six nine nine zero, और कितने डिजिट है, एक, एक डिजिट है, इसमें से एक माइनस कर दोगे तो क्या जाएगा जीरो, दिस वन। तो ये इसकी वैल्यू आई। तो बच्चे उम्मीद करता हूं कि अब आप लॉग की वैल्यू निकाल सकते हो। चार डिजिट है तब भी डेसिमल है, तब भी दो डिजिट है, तब भी तीन डिजिट है, तब भी एक डिजिट है, तब भी। तो लॉग की वैल्यू निकालने में किसी कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। वीडियो को आपको दोबारा देखना पड़ेगा। मैं मानता हूं लॉग ऐसा एक टॉपिक है कि कैसे देखें, जब तक खुद करके नहीं देखेंगे तो आपको ये चीज़ समझ में नहीं आएंगी। तो एक बार वीडियो को दोबारा देखिएगा तो आपको समझ में आएगा। ये बात कर रहा हूं मैं लॉग की, मैंने कुछ वैल्यू भी निकाला है। अब मैं बात कर, करता हूं बच्चे यहां पर antilog की। antilog की भी रिक्वायरमेंट होगी आपको कि antilog क्या होता है। देखिए बच्चे, antilog की अगर मैं बात करता हूं, फाइंड द वैल्यू ऑफ, ये आपके पास में antilog, तो 0.1829 या फिर आपके पास में 3.72, आपके पास में 51, antilog की वैल्यू। तो antilog की वैल्यू निकालने के लिए आपके पास में antilog का एक टेबल होगा।
antilog की वैल्यू कभी भी निकालते हैं तो antilog का एक टेबल होगा और वैसे ही टेबल देखना है जैसे कि आपने लॉग का टेबल देखा। फॉर एग्जांपल आपको ये देखना है, पॉइंट वन छोड़ो, आप इसको को ये मान के चलिए क्या है आपका वन एट टू नाइन, ये इसको एज अ कंसिडर कर लो। तो अट्ठारह पे दो फिर नौ देखना है आपने antilog में। तो मैं यहाँ पर देखता हूँ अट्ठारह पे ये एटीन पे दो, तो ये तो आपके पास में एक है, ये दो, अट्ठारह पे दो, पंद्रह इक्कीस, क्या है यहाँ पर मेरे पास में इसकी वैल्यू पंद्रह इक्कीस। अब अठारह पे दो देख लिया, अब नाइन पे जाता हूं मैं, इसका मीन डिफरेंस पे नाइन पे मेरे पास में आ, कौन सा लिया मैंने, अट्ठारह पे दो, अट्ठारह पे जाते हैं और ये अट्ठारह पे नौ, क्या है ये नौ, तीन है। ठीक है बच्चे, तो यहां पर मैं इसमें तीन ऐड कर देता हूं, पहले की तरह देखा ना मैंने, क्लियर है। तो आपके पास में क्या आ गया, चार दो पांच और एक। अब आपको बस सब कुछ तो वही था कि आप जो है अट्ठारह पे गए, उसके बाद आप दूसरे पे गए, वो वैल्यू लिख लिया आपने, उसके बाद आप नाइन पे गए तो उस वैल्यू को लिख करके आपने ऐड कर दिया, तो पहले करा, कुछ भी चेंज नहीं हुआ, बस एक चेंज अब यहां होगा। क्या होगा कि आप देखिएगा पॉइंट से पहले क्या है, पॉइंट से पहले क्या है, पॉइंट से पहले क्या है बताएंगे, जीरो है, इसमें प्लस वन कर दें और क्या आएगा आपके पास में, एक आएगा। क्लियर है। ये बताता है कि कितने डिजिट्स के बाद पॉइंट लगाना है, ये क्या बताएगा, कितने डिजिट्स का पॉइंट लगाना है, तो एक डिजिट का पॉइंट लगाना है, तो ये this one, तो ये आपका antilog हो गया। क्लियर है बच्चे, बात समझे, किसी बच्चे को कोई डाउट? तो इसी तरीके से आपके पास में यहां पर ये वैल्यू है। तो बेसिकली अब ये वैल्यू है तो आपके पास आप तो कहोगे सर ये पांच डिजिट में आ गया, नहीं बच्चे, पांच डिजिट में आपका ये आप कह रहे हो कि पांच डिजिट में आ गया, तो आपको पॉइंट के बाद वाले पे फोकस करना है। सेवेंटी टू पे फाइव, तो आपको सेवेंटी टू पे आपको फाइव पे जाना है, तो सेवेंटी टू पे zero one two three four five, तो आपके पास में five three zero nine, five three zero nine. Clear है बच्चे? तो आपके पास में क्या आया यहां पर, आपके पास में यहां पर आया फाइव थ्री जीरो नाइन, और उसके बाद आपके पास में वन पे भी जाना है, इसमें सेवेंटी टू पे आप आ गए फाइव पे, और उसके बाद आपको वन पे भी जाना है। तो वन पे क्या वन है, तो वन पे आपका ये वन है, तो इसमें आप क्या करो वन ऐड कर दो, तो क्या रिजल्ट बना आपका, आपका रिजल्ट बना जीरो एक, तीन और पांच, तो आपका रिजल्ट क्या बना, फाइव थ्री वन जीरो। अब देखिएगा पॉइंट से पहले क्या है आपका, पॉइंट से पहले क्या है, तीन है, इसमें प्लस एक करो तो क्या हो जाएगा, चार, तो चार डिजिट का पॉइंट लगेगा दिस वन। क्लियर है बच्चे, बात समझे? तो antilog की वैल्यू आप ऐसे निकालते हैं। तो लॉग की वैल्यू सीख लिया आपने, आपने antilog की वैल्यू सीख लिया आपने। अगर आपने इतना सीख लिया तो आगे चल कर करके आपने लॉग का इंपॉर्टेंस समझा कि लॉग क्यों हम यूज करते हैं, ताकि वो जो पावर है इसको हम सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, लॉग की हेल्प से हम उसको सॉल्व कर पाएंगे। पहली चीज ये, कैलकुलेटर से भी हम power one by five, one by eight हम सॉल्व कर सकते हैं, नो डाउट। वो भी मैं टाइम टू टाइम क्वेश्चंस में आपको सिखाऊंगा कि कैलकुलेटर से किस तरीके से आपको लॉग की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। लेकिन फिलहाल आपको एग्जाम में टेबल होगा, टेबल से करना पड़ेगा, वैल्यू देखनी पड़ेगी, लिखना पड़ेगा, वो आप देख लीजिए। डायरेक्ट वैल्यू लिख देंगे, मार्क्स आपके कटेंगे। तो यहां पर आपको पता लगा लॉग कब रखते हैं, ऐसे पावर इसको सॉल्व कर पाना डिफिकल्ट है, पावर आपका one by eight, one by twelve है, वहां पर आप इजीली लॉग बोथ साइड लेकर के पावर को नीचे उतार करके आप फिर लॉग टेबल का यूज करके लॉग की वैल्यू रिप्लेस कर सकते हैं। लॉग टेबल देखते कैसे हैं, मैंने लॉग बता दिया आपको, चार डिजिट में, तीन डिजिट में, दो डिजिट में, एक डिजिट में। और antilog टेबल कैसे देखते हैं मैंने आपको वो भी बता दिया, आपको दोबारा वीडियो देखने की जरूरत नीड, जरूर नीड पड़ेगी। क्लियर है भाई, समझ में आया आपको? उसमें ब्लर आ रहा होगा बट कोई नहीं, मैंने वैल्यू लिख दिया, ये क्लियर होगा। तो अब आपको ये सब कुछ समझ में आ गया है। अब मैं बात करता हूं अपने चैप्टर के index number की। हाँ जी, तो index number की आप इंपॉर्टेंस समझ चुके हो, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो भैया है ही इंपॉर्टेंस, बट प्रैक्टिकल लाइफ में भी इसका एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, हमारी इकोनॉमी के अंदर भी इसका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि हम किसी भी तरीके की पॉलिसी, किसी भी तरीके का डिसीजन तब तक नहीं बना पाते हैं जब तक हमें मालूम नहीं हो कि सिचुएशन कहां से कहां तक पहुंच चुकी है। मतलब कि चेंजेस को ऑब्जर्व करना, और चेंजेस किसी इंडिविजुअल का हो तो हम उसको कर सकते हैं, बट एक ग्रुप के चेंजेस हो तो उसको हम कैसे मैनेज करें, तो उसी के लिए आपको index number सिखाया जा रहा है। अब index number को दो पार्ट्स में, बेसिकली पूरे index number को दो पार्ट्स में डिवाइड करा है आपका। index number को आपका methods of construction index number दो पार्ट में डिवाइड करा है, एक आपका अनवेटेड, एक आपका हो गया वेटेड। अब, अब अनवेटेड क्या होता है? अनवेटेड में है ना, फॉर एग्जाम्पल वो जो है वो वेटेज की बात नहीं करेगा, अनवेटेड नाम से क्लियर है, वो आपकी किसकी बात करेगा, सिर्फ और सिर्फ प्राइस की बात करेगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए दो चीजें होती हैं, अनवेटेड का मतलब क्या होता है, मैं एक आर्टिकल ले रहा था एक्स, मैं अनवेटेड का मतलब समझाता हूं क्या होता है अनवेटेड। मैं एक आर्टिकल ले रहा था एक्स जिसकी प्राइस पहले दस रुपए हुआ करते थे, आज उसकी प्राइस जो है बारह रुपए हो गई। और आर्टिकल कौन सा है मेरा, आर्टिकल कौन सा है मेरा, आर्टिकल मेरा एक्स है। बात समझे? तो अब जो सा आर्टिकल है एक्स आर्टिकल है मेरा, तो इसकी क्या क्वांटिटी की बात कर रहा हूं मैं, क्वांटिटी के ऊपर कोई डिस्कशन ही नहीं है, तो ये क्वांटिटी इसमें है ही नहीं इसकी, तो इसको बोलते हैं अनवेटेड। और एक ये होता है कि मेरे पास में एक्स कमोडिटी है, अगर मैं इसकी क्वांटिटी की बात करूंगा तो क्वांटिटी भी दो तरीके की होती है। पहले कितनी क्वांटिटी ले रहा था क्यू जीरो, अब कितनी क्वांटिटी ले रहा हूं क्यू वन। पहले क्या प्राइस था पी जीरो, अब क्या प्राइस है पी वन।
क्लियर है? पहले मैं जहां पे दस किलो ले रहा था और आज मैं, आज मेरे प्राइस जो है वो, पहले जो प्राइस है वो बीस रुपये हुआ करता था, अब प्राइस जो है वो पच्चीस रुपये हो गया, अब क्वांटिटी मैं आठ ले पा रहा हूँ। तो कुल मिलाकर के कमोडिटी की क्वांटिटी भी मेंशन होगी, उसको बोलते हैं वेटेज। तो अनवेटेज में सिर्फ प्राइस पे बात होगी, उसकी क्वांटिटी मिसिंग होगा। और एक होता है वेटेज। तो वेटेज पे जब आएंगे तब मैं डिटेल में इस पर चर्चा करूंगा। वेटेड पे बात करता हूं मैं आपसे अनवेटेड पे। तो अनवेटेड में इसका जो है वेटेड गिवन नहीं होगा, क्वांटिटी मेंशन नहीं होगा, सिर्फ प्राइस पे क्वेश्चन चलेगा। क्लियर है? अब बात करते हैं प्राइस की, अनवेटेड की। तो अनवेटेड को भी कैलकुलेट करने के दो मेथड्स हैं आपके पास में। एक है सिंपल एग्रीगेटिव मेथड। सिंपल का मतलब साधारण ही है, एग्रीगेटिव मेथड मतलब आप एग्रीगेट करो और आप अपना चेंज को ऑब्जर्व कर लो। आप बोलोगे सर कैसे, चलिए देखते हैं, क्वेश्चन से देखते हैं सिंपल एग्रीगेटिव मेथड क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास में ये एक क्वेश्चन है, इसको मैं सिंपल एग्रीगेटिव मेथड के थ्रू सॉल्व कर रहा हूं। तो सिंपल एग्रीगेटिव मेथड क्या रहता है बच्चे, कि मेरे पास में सबसे पहले ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो आपका प्राइस है, ये आपके पास में ये दो हज़ार दस का प्राइस, दो हज़ार तेरह का प्राइस है, तो ये आपका बेस ईयर हो गया। इसको मैं लिखूंगा पी जीरो, ठीक है। ये करंट ईयर प्राइस होगी, इसको लिखूंगा मैं पी वन। तो यहां पर एक काम कर लेते हैं, हम देखते हैं कि हमारे पास में commodity A B C D E पे पहले कितना खर्च हो जाया करता था, इन पांचों कमोडिटी को लेने में पहले कितना खर्च हो जाया करता था, तो मतलब इनका सम करना पड़ेगा। तो समीशन ऑफ मैं क्या कर रहा हूं, पी जीरो कर रहा हूं। तो इस पांचों कमोडिटी को लेने में कितना खर्च होता था मेरा, तो मैं पांच और पांच दस, दस और छह सोलह और एक कैरी कर देता हूं चार, और ये आपके पास में दो छह, छह और नौ पंद्रह, और ये सोलह, सोलह और आपका नौ पच्चीस। तो पहले मुझे इस पे two fifty six rupees expend करता था मैं इन पांचों आर्टिकल पे। आज की डेट पे करंट की मैं बात करूं तो आज मेरा कितना खर्च हो रहा है करंट में, तो मैं इसको सॉल्व करता हूं तो जीरो आठ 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 सोलह से डायरेक्ट ही हमारे पास कैलकुलेटर है तो कर लेते हैं कैलकुलेटर यूज, आपको कैलकुलेटर तो अलाउ है ही। तो क्या है आपका forty plus twenty eight plus one zero eight plus twenty four plus one twenty, this one three twenty. क्या करा आपने, आपने समीशन करा। किसका समीशन करा आपने, पी वन का करा। बहुत सिंपल है। अब आपके पास में, अब आप क्या करोगे कि आज मेरे पास में मेरे कुल जो मेरा एक्सपेंडिचर है, कुल मैं इन पांच कमोडिटी पे तीन सौ बीस रुपए खर्च कर रहा हूं, और पहले मैं इसमें दो सौ छप्पन रुपए खर्च किया करता था पांचों पर। तो अब मेरा पहले का कितने टाइम्स हो गया तो इससे निकल जाएगा, बट अब कितना परसेंट हो गया तो वो मेरा हंड्रेड होगा। क्लियर है? हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो परसेंटेज में आ जाएगा आपका ये। तो तीन सौ बीस divided by two fifty six into one twenty five, तो कितना हो गया ये रिजल्ट। इसको लिखते कैसे, रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, इसको हम index number को पी जीरो वन से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। जीरो इसको जिससे कंपेयर कर रहे हैं और जिसकी बात हो रही है, तो पी जीरो वन आप सॉल्व करेंगे इसको तो आपका वन ट्वेंटी फाइव आया। तो मतलब ये परसेंटेज में होता है कि पहले जितना आप एक्सपेंस करते थे, किसकी ट्रिक की बात कर रहे हैं आप? उसके लॉग की वैल्यू की। हाँ उसकी ट्रिक है, मैं आपको ट्रिक शेयर करूंगा क्वेश्चन में, ज्योमेट्रिक मीन में ट्रिक से सॉल्व करवाऊंगा। तो अभी आप फिलहाल प्रोसेस को फॉलो करें। तो आपके पास में क्या हो गया, ये आपके पास में क्या है, आपने क्या करा यहाँ पर, एग्रीगेट करा और आपस में कंपेयर कर लिया, तो एग्रीगेटिव मेथड हो गया, वो भी बड़ा सिंपल है। तो इसलिए इस मेथड का नाम क्या होता है, इस मेथड का नाम होता है सिंपल एग्रीगेटिव मेथड। ठीक है बच्चे, क्लियर है? आपको अपने सिलेबस में हर चीज कवर करना पड़ेगा, जीरो से लेकर एडवांस तक। कई बार पेपर इतना जीरो लेवल आ जाता है कि हम एडवांस प्रिपेयर कर लेते हैं, जीरो को हम अवॉइड कर देते हैं, पेपर पूरा जीरो से भरा हुआ रहता है और वहां पे क्वेश्चन मिस हो जाते हैं, बहुत सारे मिस हो जाते हैं। कई बार पेपर ऐसा आता है कि हम इतने बेसिक पे रहते हैं कि एडवांस पेपर बन के आता है और वहां पे क्वेश्चन पूरा स्किप होता है। तो बेस्ट तरीका क्या है, जीरो टू एडवांस सब कुछ आपको सीख के चलना है। अब बात करता हूं बच्चे में simple average of relative method. अब यहां पर एक, एक वर्ड यूज आया है कि simple average of relative method. अब एवरेज की मैं बात करता हूं अगर, तो एवरेज की बात करेंगे तो यहां पर आपके जो है एवरेज बेसिकली दो तरीके के होते हैं। बात मैं एवरेज की कर रहा हूं, तो आपका जो एवरेज है, एवरेज बच्चे बेसिकली आपका क्या होता है, एवरेज दो तरीके का होता है। एक एवरेज आपका होता है अर्थमेटिक मीन और एक आपका होता है ज्योमेट्रिक मीन। अब सवाल यह है कि सर आपके पास में एवरेज, अब मैं दोनों के ऊपर बात कर, कर ही रहा हूं तो थोड़ा डिटेल में लेके चलता हूं। ये क्वेश्चन हो गया ना आपका, बात मैं करता हूं यहां पर एवरेज की। चलिए फिर आज मैं थोड़ा सा ना आज कंटेंट को लेकर के वो जो है अपलोड नहीं हो पाया था, जहां से कंटेंट आपका आगे इस पर शेयर होना था, तो अपलोडिंग अपलोडिंग का वेट करते करते टाइम फिर पाँच से सवा पाँच, सवा पाँच इतना लेट हुआ। मैंने अगली क्लासेस पे फिर डिले करी मैंने आज। अब कल जो नेक्स्ट क्लासेस होंगी उस नेक्स्ट क्लासेस में मैं आपको जो है समझाऊंगा simple average of relative method, but आप इसको रिवाइज करके आइएगा। क्लियर है? इजी है, आसान है, सब कुछ ठीक है। आपके एग्जाम्स में फुल मार्क्स आप ला सकते हो इसके अंदर। कैलकुलेटर आपके पास में है, एक होता है कैलकुलेशन मिस्टेक, तो वो उसका कोई चांस है नहीं। क्लियर है? स्टैट्स में प्रॉब्लम क्या आती थी, बड़े बड़े नंबरों का रूट निकालना, बड़े बड़े नंबर को मल्टीप्लाई करना, डेसिमल को मल्टीप्लाई करना, जब भी आपने पहले थोड़ा बहुत जब भी किया होगा, पर आप कैलकुलेटर है तो वो प्रॉब्लम तो आपके पास में है ही नहीं। ठीक है, फाइनल आंसर पे आप छोड़ेंगे। क्लियर है? जेके ठकराल बुक को आप फॉलो कर सकते हैं, लेकिन सफिशिएंट आप जेके ठकराल आपकी प्रैक्टिस के लिए, कॉन्फिडेंस के लिए अच्छा है, बट अगर आप टेन ईयर पे ही फोकस रहें तो वो भी आपके लिए सफिशिएंट कंटेंट रहने वाला है। क्लियर है बच्चे? मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लासेस में, फाइव टू सिक्स जो आपका टाइमिंग है।